13 September 2020 को NEET 2020 की एग्जाम सेफ्टी से कैसे conduct हो सके, इसके लिए एम्स के मेडिकल एक्सपर्ट की टीम ने एक एसओपी तैयार की है। एसओपी का मतलब स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, जो आपको एग्जाम के दिन फॉलो करना है, क्योंकि 13 September 2020 को नीट का एग्जाम conduct करवाना किसी चैलेंज से कम नहीं है और केसेज लगातार इंक्रीज हो रहे हैं। इन सब बातों को देखते हुए ये एसओपी तैयार की गई है और ये एसओपी अन्य एंट्रेंस एग्जाम जैसे जेईई से लेकर यूजीसी नेट में भी फॉलो की जाएगी। इसमें सबसे पहला पॉइंट यह है कि एग्जाम सेंटर जो पिछले साल टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड थे, अभी उनको इंक्रीज करके फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड किए जाएंगे, यानी कि इस बार एग्जाम सेंटर डबल होंगे। फिजिकल कॉन्टैक्ट से बचने के लिए चेकिंग के लिए हैंड हेल्ड मेटल डिटेक्टर का प्रयोग किया जाएगा। सभी कैंडिडेट को एडमिट कार्ड व आईडी कार्ड के अलावा मास्क, हैंड ग्लोव्स और स्मॉल सैनिटाइजर एग्जाम सेंटर पर एग्जाम के दिन लेकर आना होगा। एग्जाम सेंटर पर एंट्री टाइम स्लॉट के अकॉर्डिंग दी जाएगी और ये टाइम स्लॉट एडमिट कार्ड पर इंडिकेट होगा, यानी सभी कैंडिडेट का रिपोर्टिंग टाइम अलग-अलग होगा। एग्जाम सेंटर में 15 गर्ल्स कैंडिडेट और 15 बॉयज़ कैंडिडेट के बैच में एंट्री दी जाएगी। ब्लूटूथ और वाईफाई की चेकिंग की जाएगी और जामर और सीसीटीवी भी एग्जाम सेंटर में लगाए जाएंगे। सभी कैंडिडेट को वेरिफिकेशन के लिए एडमिट कार्ड दिखाना होगा और सुनिश्चित करने के लिए अस्थायी रूप से फेस मास्क को उतारना होगा ताकि कोई डुप्लीकेसी ना हो सके। नॉर्मल से ज़्यादा टेम्परेचर वाले किसी भी कैंडिडेट को एग्जाम के लिए अलग रूम में रखा जाएगा। एनटीए अभी भी इस बात पर विचार कर रहा है कि क्या कोविड पॉजिटिव स्टूडेंट को किसी भी तरह से एग्जाम देने की अनुमति दी जा सकती है। अब हम बात करेंगे कि एग्जाम हॉल के अंदर क्या प्रिकॉशन लेने होंगे। एग्जाम से पहले और एग्जाम के बाद एग्जाम सेंटर को गहराई से सैनिटाइज किया जाएगा और सैनिटाइज, अ, कुछ कुछ पॉइंट्स पर सैनिटाइजर रखने होंगे। इसके बाद में नेक्स्ट है सीटिंग प्लान इस तरीके से होगा कि दो कैंडिडेट के बीच सेफ डिस्टेंस हो, 12 कैंडिडेट पर एक एग्जामिनर होगा। एग्जाम के दौरान वीडियोग्राफी और सीसीटीवी लाइव स्ट्रीम होगी। अटेंडेंस और सिग्नेचर सीट पर ही एग्जामिनर द्वारा लिए जाएंगे।
सभी क्वेश्चन पेपर के साथ, यानी प्रत्येक क्वेश्चन पेपर के साथ एक फेस मास्क दिया जाएगा, जिसको एग्जाम के टाइम कैंडिडेट को लगाना है। एग्जाम खत्म होने के बाद मास्क और ग्लोव्स को एग्जाम हॉल के बाद डस्टबिन में डाल देना है। एग्जाम सेंटर पर वॉशरूम और ड्रिंकिंग वाटर की व्यवस्था होगी। स्टूडेंट को अपने स्वयं की वाटर बोतल में पानी लाने को कहा जाएगा। किसी भी कैंडिडेट, अगर कोई भी कैंडिडेट वॉशरूम जाता है तो वो भीड़ से बचने के लिए एक के बाद एक जाएगा और वॉशरूम कर्मचारी द्वारा स्टूडेंट को हाथ धोने के लिए कहा जाएगा। सभी परीक्षा कर्मचारी मास्क और दस्ताने लगाकर आएंगे। सभी लंच और वाटर घर से लेके आएंगे। तो ये सारे प्रिकॉशन एग्जाम डे को एग्जाम सेंटर पर लेने होंगे ताकि सभी स्टूडेंट व स्टाफ की सेफ्टी हो सके। बाकी इंस्ट्रक्शन आपको एग्जाम टाइम पर बता दिए जाएंगे। न्यू अपडेट के साथ में मैं आपसे फिर मिलूंगा और तब तक आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।